हम लोग ना पांच भाई बहन होते हैं और जब भी हम लोग खाना वगैरह खाया करते थे ना तो हम लोग में एक चीज़ हुआ करती थी कि नाक जो होता है ना, नाक <laughs> हम लोगों का, जैसे नाक का जो कॉर्नर निकला हुआ है वहाँ ऐसे पकड़ के हम लोग ऐसे नाक अंगूठे से उठाते थे, जैसे कि अभी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो हम लोग मतलब कि सब कोई, सब लोग ना एक दूसरे को चिढ़ाया करते थे कि नाक देखो, नाक देखो, मेरा नाक देखो। तो नाक को ना ऐसे ऊपर उठा के, जैसे आप लोग बोलते हो ना कि पिगी नो, पिगी नोज़ करके दिखाइए इस तरह से, तो पिगी नोज़ की तरह ही ऐसे नाक को उठा के ऐसे नाक दिखाते थे कि नाक का दोनों छेद दिखता था और नाक एकदम भद्दा दिखता था, एकदम ख़राब लगता था। वैसे ही वो लोग कहते थे ना कि या फिर ऐसे भी नाक को जैसे अपना लिप्स अगर नीचे खींचे हैं तो खींचने के बाद जो ऐसे शेप बन रहा है ना, वैसे ही दिखाते थे कि आ, मेरा नाक देखो, मेरा नाक देखो। तो इस तरह से जब होता था ना तो हम लोग बहुत चिढ़ते थे। हम लोग जो छोटे भाई बहन थे वो लोग चिढ़ते, मतलब मेरे से जो बड़े हैं वो लोग मुझे चिढ़ाते और मैं अपने से छोटों को चिढ़ाती थी। क्योंकि देखिए ये हर समय का नियम है ना कि अगर आप छोटे हैं तो अपने से बड़ों के आगे आपका नहीं चलती चलता है, ठीक है। तो छोटों के सामने तो आप लोग कुछ भी मजाक उड़ा दो। तो वही चीज़ें हैं कि जब मैं छोटी थी तब का तो ये हाल था, लेकिन मेरे से भी पहले ये चीज़ हो चुका था, यानी कि हम लोग का जन्म नहीं हुआ था ना तब से ही मेरी मम्मी बता रही थी कि तुम्हारे जो चाचा थे जब छोटे थे और एक और भैया थे, तो सब एक दूसरा को ऐसे ही करते थे, नाक दिखावा दिखावी करते थे और कहते थे कि आ, नाक देखो। और ये सब चीज़ें कब होती थी पता है? खाना खाने के वक्त। <laughs> जब भी कोई खाना खाने बैठता ना, बस अगला इंसान कोई भी भाई बहन ऐसे नाक दिखाने लगते कि ए ऐसे नाक मेरा देखो ऐसे करके। तो जो चिढ़ता था ना वो रोने लगता था कि मम्मी देखो ना ये नाक दिखा रहा है, दादी देखो ना ये नाक दिखा रहा है, पापा देखो ये, ये मेरा ये मुझे नाक दिखा रहा है। तो <laughs> मेरी मम्मी लोग क्या कहती थी ना, नाक है तभी ना दिखा रहा है, नाक ही नहीं दिखा रहा है तो तुम चिढ़ क्यों रहे हो? तो क्यों दिखा रहा है वो मुझे नाक, क्यों दिखा रहा है, क्यों दिखा रही है नाक, ऐसी लड़ाई होता था। मतलब ऐसा होता ना कि जब हम लोग का जन्म नहीं हुआ था, मतलब मेरी मम्मी बताती थी कि जब तुम लोग का जन्म नहीं हुआ था तो पहले से ही तुम्हारे चाचा और एक मेरी फुआ छोटी थी और बाकी फुआ लोग का शादी हो गया था, तो एक दूसरे में वो लोग ऐसा किया करते थे, वो लोग करते थे। उसके बाद जब हम लोग जन्म लिए, जैसे मेरे दो भैया हैं, फिर हम लोग हैं बहनें, तो हम लोग में भी ये चीज़ें ना होने लगी। बड़ा इंसान अगर अपने से छोटे को करने करके चिढ़ा रहा है तो अगला अगले को चिढ़ाएगा, अगला अगले को चिढ़ाएगा, इस तरह से लोग चिढ़ाते रहते हैं। और ये <laughs> चीज़ें आपको बता दूँ, जब तक हम लोगों का बचपना था, मतलब दस साल बारह साल तक, तब तक हम लोग बहुत चिढ़ते थे। मैं तो गुस्सा में बोल देती थी कि मम्मी देखो ये मुझे नाक दिखा रहा है। तो मेरी मम्मी यही कहती थी ना, तुम्हारा भी तो नाक है, तुम भी दिखाओ। या तो कहती कि नाक तो तुम्हारा भी है, नाक क्या दिखा रहा है, उसका भी नाक है, तुम्हारा भी नाक है, सब कोई का नाक है, तो इसमें चिढ़ने वाली क्या बात है।
क्यों चिढ़ा रहा है। और खाना खाने के वक्त कोई अगर ऐसे नाक दिखा दे तो समझिए कि खाना ही खाने का मन नहीं करता था। आजकल जब मैं नाक की वीडियो बनाती हूँ <laughs> तो आप लोगों के कमेंट पढ़ के <laughs> मुझे इतनी ज़्यादा हंसी भी आती है कि क्या है <laughs> ये सब चीज़। इन सभी में भी लोग इतना इंटरेस्टेड हैं, इन सभी <laughs> वीडियो को देखने में भी। मुझे सच बता रही हूँ ना, बहुत आश्चर्य होता है कि कहाँ जब मैं छोटी थी तो अपने भाई बहन को इस तरह से नाक उठा करके दिखा देती थी या फिर वो लोग मुझे दिखाते थे तो चिढ़ने लगती थी, बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगती थी कि उसने मुझे नाक क्यों दिखाई, क्यों दिखाया वो नाक, नहीं दिखाना था। मैं दिखा देती थी तो मेरी छोटी बहनें रोने लगती थी। तो ये चीज़ें हम लोग छोटे थे, नादान थे, तब तक चला था। जब मैं बड़ी हो गई, समझदार हो गई या फिर मेरे भाई बहन, तो ये सब चीज़ें छूट गई। मुझे अब वो पल याद आते हैं ना कि बचपन में हम लोग कितना ज़्यादा एक दूसरे को परेशान करना, चिढ़ाना, ये लगा रहता था। और अब नहीं, अब ऐसा कुछ नहीं है। और मैं सोचती ना कि ये सारी गंदी चीज़ें तो मैं अपने बच्चों को बिल्कुल भी ना बताऊँ। आज तक मैंने कभी नहीं बताया कि हम लोग ऐसे ऐसे अपने भाई बहन में चिढ़ाते थे। अगर मैं अपने बच्चों को बता दूँ ना, यानी मेरा एक बेटा है बेटी है, तो वो लोग भी करने लगे, तो मैं तो बिल्कुल भी ना बताऊँ। वैसे आप लोगों को बताऊँ, ये जो नाक का छेद होता है ना, जहाँ पे पिंक जहाँ से शुरू हो रही है वहाँ की मैं बात करती हूँ, वहाँ पे मेरी बेटी का एक बार बॉल फंस गया था, पिछले साल की बात है। और बहुत मुश्किल से वो बॉल निकला था। मैंने कोशिश की नहीं निकला, मेरे पति ने कोशिश की नहीं निकला। मैं एक अस्पताल गई, वहाँ भी निकालने की बहुत कोशिश करे वो डॉक्टर लोग, तीन घंटे चार घंटे एनेस्थीसिया दे करके नस में बेहोश करके, फिर भी वो नहीं निकला। झूठ बोल के हम लोगों से पैसे भी ले लिए, बोले कि निकल गया निकल गया, क्योंकि वो लोग इतना हुरा हुरा किए थे ना कि वो और अंदर चला गया। जो आप पिंक कलर का देख रहे हो ना, पिंक लास्ट में जो एंड है, जहाँ पे वो दो मांस जो ऐसे चिपक रहे हैं दोनों में, लेकिन हल्का सा गैप दिख रहा है, वहाँ पे जाके वो लोग फंसा दिया था इसलिए। और नाक सूज गई थी ना, तो मेरी बेटी का दिख नहीं रहा था। उसके बाद हम लोग ना जब नाक का सूजन रात भर में कम हुआ, सुबह में हम लोग देखते हैं कि उसका नाक में पहले की तरह है ही वो बॉल, आसमानी कलर का था, मतलब टुकड़ा टुकड़ा काट के नाक में ठूस ली थी वो, तीन साल की रही उस वक्त। हम लोग उसके बाद किसी से संपर्क करके बी एच यू में तुरंत दिखवाए। हम लोग बहुत डर गए थे कि मेरी बेटी का क्या होगा, कहीं हम लोग खो तो नहीं देंगे उसे, बहुत मतलब मन में बहुत डर था। लेकिन हम लोग बी एच यू गए और बी एच यू जाने के बाद ना मेरी बेटी के नाक से दो मिनट में उन्होंने ना निकाल दिया, एक ऑक्सी जैसा था निकाल दिया उतना अंदर से। तो ये ना हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए थे। आ, तो मुझे लगता है अपने छोटे बच्चों का केयर बहुत करना चाहिए, और जो शायद मुझसे और मेरे हस्बैंड से नहीं हो पाया या फिर जो हम लोगों की गलती की वजह से हुआ ना, इस पे मैं स्पेशली एक वीडियो बनाऊंगी और बताऊंगी लव गोल्ड रूपा रानी चैनल पे कि मेरी बेटी के साथ क्या हुआ था फुल डिटेल्स के साथ। आप लोग ज़रूर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। उस वक्त हमारी रूह काँप गई थी, ऐसा सिचुएशन बन गया था हम लोगों के साथ।